बिहार के आखिरी चरण के मतदान में अब बस तीन दिन बाकी हैं और ऐसे में सारे नेता अपने विपक्षी दलों पर बयानबाजी करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे हैं। लोजपा के अध्यक्ष चिराग पासवान ने भी नीतीश कुमार के खिलाफ कुछ नए बयान दिए हैं, या फिर यूं कहूं कि उन्होंने पुराने बयानों को बस एक नए तरीके से लोगों के सामने रख दिया है। चिराग पासवान जब बिहार में सुगौली विधानसभा के एलजेपी प्रत्याशी विजय कुमार गुप्ता के लिए समर्थन मांगने लोगों के बीच में पहुंचे तो उन्होंने नीतीश कुमार के खिलाफ बहुत सारी बातें कही। सबसे पहले उन्होंने नीतीश कुमार द्वारा चलाए जा रहे जल जीवन हरियाली, सात निश्चय योजना पर लोगों से पूछा कि क्या आपको इन योजनाओं से लाभ मिला, तो भीड़ से ना का शोर आया। आगे उन्होंने लोगों से कहा कि जो पीएम के सामने झूठ बोलता है वो क्या ही आपका विकास करेगा। ऐसे नीतीश कुमार को जेल भेजने के लिए एलजेपी को वोट दें। आपको बता दें कि चिराग पासवान आजकल आगे बढ़ बढ़कर ये कह रहे हैं कि अगर लोजपा की सरकार बिहार में बनती है तो सात निश्चय घोटाला की ठीक तरीके से जांच की जाएगी और अगर नीतीश कुमार का नाम इसमें सामने आता है तो उन्हें जेल भी भेजा जाएगा। चिराग पासवान जिस जनसभा में खड़े होकर लोगों को संबोधित कर रहे थे, हम आपको उसका हाल भी एक बार बता देते हैं। ये वही नेता है जो जेडीयू पर हमला करने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं, लेकिन जब ये खुद लोगों के बीच पहुंचे तो इन्होंने कोरोना के किसी नियम का पालन नहीं किया था। मास्क तो आप भूल ही जाइए और सोशल डिस्टेंसिंग तो शायद कोई अफवाह जैसी हो गई है, क्योंकि किसी भी नेता की रैली में इसका पालन तो दिखाई नहीं दे रहा है। और तो और बिना मास्क पहने युवक जब चिराग पासवान के पास सेल्फी लेने पहुंचे तो चिराग पासवान वहां सेल्फी लेने से भी शायद हिचकिचाए नहीं। और तो और उन्होंने बिना मास्क लगाए बहुत सारे लोगों से बातचीत भी की। जब उनसे इसके बारे में सवाल किए गए तो चिराग पासवान ने इन सवालों को टाल दिया। अपने Twitter अकाउंट पर तो चिराग पासवान आए दिन नीतीश कुमार पर हमला बोलते ही रहते हैं। उन्होंने कल नीतीश कुमार को एक पत्र भी लिखा था जिसमें उन्होंने उनसे ये कहा था कि अब वो नरेंद्र मोदी के साथ मंच साझा करने वाले हैं तो उस वक्त जनता को बता ही दें कि उन्होंने अपने पांच सालों में क्या किया है। अपने पत्र में चिराग पासवान ने लिखा था कि नीतीश जी, आपसे आग्रह है कि पांच साल में जो विकास की गंगा आपने बहाई है उसकी जानकारी प्रधानमंत्री जी के मन से जरूर दें। आपसे आग्रह है कि जाते जाते अपने पिछले पांच साल में किए गए विकास कार्य को बता दें। यहाँ मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि एक टीवी चैनल से बात करने के दौरान चिराग पासवान ने ये भी कहा है कि वो ये लिखित में दे सकते हैं कि 10 नवंबर को नीतीश कुमार सत्ता में नहीं आने वाले हैं और वो ये भी कह रहे हैं कि अब नीतीश कुमार कभी बिहार के मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे। चिराग पासवान ने अपने पत्र में आगे लिखा था कि आने वाले पांच सालों में आप क्या करेंगे, आप इस पर भी मौन हैं। जनता बोल रही है कि जेडीयू के प्रत्याशी को वोट देकर बिहार को बर्बाद नहीं करेंगे।
पिछले पंद्रह साल में बिहार बदनाम हो गया है। पलायन, रोजगार, बाढ़ में कोई सुधार नहीं हुआ है। बिहारी दूसरे प्रदेश में बताने से शर्माते हैं कि वो बिहारी हैं। आपके अनुभव के कारण अभी भी बिहारी बेबसी की जिंदगी जीने के लिए मजबूर है। अभी कुछ ही देर पहले चिराग पासवान ने एक और ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री के नाम पर और महागठबंधन का डर दिखाकर चुनाव जीतना चाहते हैं। खुद पांच साल क्या किया है ये राज किसी को नहीं पता है। जेडीयू के नेता मंच पर आते हैं और केंद्र सरकार की योजना गिनवाकर चले जाते हैं। जेडीयू ने प्रदेश को बर्बाद कर दिया है। अब देखना यह है कि चिराग पासवान के इतने कड़े बयानों के बाद जेडीयू की तरफ से क्या प्रतिक्रिया आती है। इस खबर में इतना ही। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी हमारा चैनल सबसे पहले उन्हें आप तक पहुंचाता रहेगा। आप स्क्रीन पर दिख रही जानकारी की मदद से हमारी टीम तक डोनेशन के रूप में अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक करें। अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे खड़े हैं वरुण शाह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।